तो मोदी जी ने उनको पैसा दिया था, वो बांटे, क्या वो अपने जेब से देंगे क्या?
है। अच्छा। है।
शायद है कि प्रधानमंत्री का चांस हो सकता है शिवराज सिंह जी के लिए। Shivraj Singh Chauhan ने पहले ही कह दिए थे कि मैं मुख्यमंत्री नहीं बनूंगा। अरे वो बीजेपी को देंगे, अपने मोदी जी को देंगे, जनार्दन राम मिश्रा जी को देंगे।
अच्छा, पढ़े थे?
अध्ययन किए थे महर्षि विद्या मंदिर इलाहाबाद।
कहाँ कहाँ पे पढ़ाई किए थे? अच्छा।
पंडिताई का मतलब यही ये नहीं है कि कोई पैसा कमाना है ना।
हम्म हम्म।
मदिरा मांस तमासी भोजन, अगर इससे अगर कलयुग में बच गया आदमी तो गुरुदेव सब कुछ बच गया।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ लई तो आप, आप कहाँ जा कहा है कहो?
बोला भैया
देखिए ऐसा है कि कोई भी कार्य हो, पूजा पाठ मन इनका जितने कार्य हैं
बेटा अंग्रेजी बोले लागे,
हम्म
बड़े लोगों का वो कार्य करने के लिए हम तत्पर हैं।
अंग्रेजी बोले लागे।
हम्म।
आपसे यही है कि आप एक बार सेवा करने का अवसर दीजिए।
देख जान नहीं है वीडियो हमारे बनवा था कैसे बोले लागे।
मोदी जी के बारे में क्या कहेंगे?
अरे मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री हैं भैया, वो तो बहुत अच्छे हैं, हरदम बने रहे, जब तक जिए तब तक वो प्रधानमंत्री रहे, राष्ट्रपति राष्ट्रपति रहो, वो सीधे प्रधानमंत्री रहा, ऐसे कार्य करत रहा, सब बहन का रुपया देते रहा, बांटत रहा।
हम्म। है। तो रुपया तो Shivraj Singh Chauhan ने बहनों को बांटा था।
Shivraj Singh Chauhan का हाथ है, है?
अच्छा।
कुल मिला के पूरा जो दिमाग है वो मोदी जी का है।
अच्छा।
ये बताओ कि ये बतासा आया कहाँ से? कहीं दुकान का है। तो पहले पंडित जी इसको पैसा दिए, इसलिए तब जो है ये आया।
है।
तो मोदी जी ने उनको पैसा दिया था, वो बांटे, क्या वो अपने जेब से देंगे क्या?
है। अच्छा। है।
जेब से तो नहीं देंगे।
है।
ये जो बहन लोग हैं, अगर इनसे मांगोगे एक हजार हमको दे दो तो कहीं देखा ऐसे नहीं कि मेरे को रुपया दे, हम भैया दीनी।
है। है।
तो वो कितने लोगों का जो है साला हुआ और कितने लोग उनके जीजा है, ए जीजा हूं के एक आध रुपया रहे तब ना कुछ काम चले।
हम्म।
हम हम लोग खुशी वही किसान हन ले जीजा एक मिनट, जीजा को एक लाख देते हैं, इनको एक तो कहा बहिनी पर इतना खुशी है, साढ़े बारह सौ मारा लग गया
तो अब तो चले गए वो, अब तो अब तो जीजा जी के साले चले गए।
तो कहे जीजा
तो
बीजा पीट।
के
अभी क्या लगता है इस बार चार सौ पार होगा कि नहीं, क्या करने
ए
देखिए ऐसा है
ए ए
वाले हैं?
कि हमारे मोदी जी
पंडित,
हम्म।
बहुत अच्छे हैं
ए पंडित किसानी
है।
हम्म और हरदम बने रहे, तो हरदम पिंटू
वाला पैसा दे।
है।
बने रहे। और यही
Shivraj Singh Chauhan जी जैसे लग रहा था कि इतने प्रचंड बहुमत से जीते हैं, फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे, नहीं बने, क्या क्या लगता है?
नहीं, देखो ऐसा है कि उनको चांस दिया गया है मोहन जी को, इसलिए नहीं तो ये रिकॉर्ड इनका तो था ही बनने के लिए, लेकिन ये इसीलिए रोका गया कि अगले को भी दिया जाए चांस, इसलिए अब शायद है कि प्रधानमंत्री का चांस हो सकता है शिवराज सिंह जी के लिए।
है। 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 हम्म। अच्छा, मतलब अभी जैसे मध्य प्रदेश में Shivraj Singh Chauhan जी के नाम पे चुनाव लड़ा गया, उनकी अगुवाई में लड़, लड़ा गया, बाद में मुख्यमंत्री किसी और को बना दिया गया।
अब Shivraj Singh Chauhan के अगुवाई में Shivraj Singh Chauhan ने पहले ही कह दिए थे कि मैं मुख्यमंत्री नहीं बनूंगा।
नहीं, ऐसा उन्होंने कहीं नहीं कहा था।
वो त्योंथर में आकर के ये शब्द कह के गए हैं, ट्वीट में कि मैं नहीं बनूंगा।
है। है। अच्छा।
हाँ जी, मेरी अगुवाई जरूर रहेगी, मेरा हाथ जरूर रहेगा, लेकिन
है। नहीं, वो बोले कि ये नहीं पता, जिसको पार्टी कहेगी वही बनेगा।
तो पार्टी का मतलब यही है कि जो पार्टी भैया भैया बैठे हैं बड़े, जो डिसीजन लेंगे वही बनेगा।
ए भैया खाए के लिए।
तो इस बार तो मोदी मोदी जी के नाम पे तो ऐसा कोई संशय नहीं है ना, ये चुनाव तो मोदी जी के नाम पे लड़ा जा रहा है।
ये मोदी जी का है ही है, ठीक है।
है तो आपके कहने का ये मतलब है तब भी संभावना है कि Shivraj Singh Chauhan प्रधानमंत्री बन जाएं।
प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति बने, मोदी जी राष्ट्रपति बने, वो प्रधानमंत्री बने जी।
अच्छा, कौन? अच्छा, आपकी बात कोई नहीं समझ सकता। आप पहले बोल रहे थे कि मोदी जी जब तक जिंदा रहे प्रधानमंत्री बने
नहीं तो जब आगे की ओर बढ़ाना चाहते हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी को, तो हम उनको और आगे की ओहदा दे रहे हैं कि उनको और
है।
हेलो।
आगे की ओहदा दिया जाए। तो जब कुर्सियां बदलती चली जाती हैं तो तनख्वाह बढ़ती चली जाती है,
हम्म। तो तुमको बना लेंगे और जो है
हम्म।
इसीलिए उनकी ओहदा ऊंचा हो गया।
बता देना, ठीक है।
तो अभी वोट देने वाले हैं, चुनाव तो आ गया ना,
हाँ, ये वक्त रेट थाली वाली सब ये है।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, धड़ाधड़ देंगे।
किसको वोट देंगे?
अरे बीजेपी को देंगे, अपने मोदी जी को देंगे, शिवराज सिंह को देंगे, जनार्दन राम मिश्रा जी को देंगे
बीजेपी को ही क्यों देंगे? जनार्दन मिश्रा जी को देंगे।
जी।
पिछली दो बार दो दो बार भी वो सांसद रह चुके हैं यहाँ,
इस तीसरी बार भी होंगे।
कैसा रहा उनका कार्यकाल?
हो गया, अच्छा था।
है।
हाँ, जो चल रहा है वो अच्छा ही चल रहा है। उनके भाई प्रशासन में जो अच्छाएँ हैं वो दिखाई दे रही है लोगों को, हर किसानों को, सबको बराबर वो देखते हैं।
है। अब
हाँ, हमारे विधायक जी भी बीजेपी के हैं, वो भी तो यही देख रहे हैं।
है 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 है।
फिर अब क्या चाहिए
आप थोड़ा सा अपने बारे में बता दो, आप क्या करते हो?
भाई? हम गाँव गाँव पंडिताई करते हैं, इसे नगर चाक घाट में थोड़ा छोटी बहुत सेठों के यहाँ अपना जीवनचर्या के लिए काम कर लेते हैं।
हम्म। कितने कितने सालों से आप ये काम कर रहे हैं?
ये करीब चौबीस साल से कर रहे हैं।
आपने सीखा कैसे था?
पढ़े थे, अध्ययन किए थे महर्षि विद्या मंदिर इलाहाबाद जी।
अच्छा, पढ़े थे। कहाँ कहाँ पे पढ़ाई किए थे? अच्छा, इलाहाबाद, प्रयागराज में।
फिर जहाँ बैठे हैं हमारे गुरुजी, ये शिक्षा भी दिए थे जी।
हाँ हाँ, आपको पढ़ाए थे?
जी, पहली शिक्षा हमारे गुरुजी का पंडित शिवाकांत तिवारी जी सरस जी पहली शिक्षा हमें दिए जी।
हाँ हाँ। अच्छा।
आप इसके बाद हमें संस्कृत की शिक्षा मिली इलाहाबाद से, तब मैं पंडिताई कर रहा हूँ।
हाँ हाँ। तो पंडिताई करने का क्या फ़ायदा है? अभी जैसे आज के समय में देखा जाए तो लगभग जितने भी ब्राह्मण युवा हैं वो नौकरी की तरफ भाग गए। कई लोगों को मैंने देखा है, पूर्वा मझगवां में एक हैं जो आते हैं।
देखिए, नौकरी एक दूसरी रीजन है और ये पंडिताई करना एक दूसरी रीजन है।
हम्म। हैं।
पंडिताई का मतलब यही ये नहीं है कि कोई पैसा कमाना है ना।
हम्म हम्म
श्रद्धा, भक्ति, ज्ञान और ये वैराग्य, ये सब होते हैं।
हम्म
तो श्रद्धा से जो कार्य होते हैं, जो भगवान का नाम लेता है, हम पैदा हुए सिर्फ भगवान का नाम लेने के लिए, ठीक है।
हम्म हम्म
कमा कमाना एक जरिया है, ठीक है।
हम्म
अगर मैं उस कर्म को कर रहा हूँ तो उसका आपने हमें कुछ खाने के लिए तो जरूर देते हैं, तो कर्म हो गया।
हम्म हम्म
निष्कर्म निष्काम निष्कर्म कोई कार्य नहीं होते आज के युग में।
तो कठिनाई कितनी होती? जैसे सब हम बात करते हैं इस इस नौकरी में ये कठिनाई है, इस काम में ये कठिनाई है। एक पंडित बने रहना और पूजा पाठ करवाना कितना चुनौतीपूर्ण कार्य है।
कठिन कठिनाइयां देखिए देखिए सुख और दुख, कठिनाइयां सबके ऊपर है, सुख और दुख सबके पास है।
हम्म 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 हम्म।
तो अगर वो सुख है सुख का अनुभव करेगा तो दुख कहाँ से करेगा?
नहीं, जैसे आप अभी आप पंडित, हम्म, वो सही है, लेकिन ये एक त्याग वाला भी काम है ना, पंडित होना एक त्याग वाला काम है, आप बहुत से काम नहीं कर सकते।
तो कठिनाइयां अगर नहीं आएंगी तो आप सीढ़ी कैसे चढ़ोगे? पंडित होना त्याग का काम है, तो इसीलिए सब पंडित नहीं होते। त्याग उसी के पास होता है कि सौ में दस के पास त्याग होता है, ठीक है, भक्ति होती है और उतना ज्ञान होता है, तभी ज्ञान अर्जित करने के लिए तपस्या करनी पड़ती है, वही है त्याग।
हम्म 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 हम्म। तो क्या क्या आपको लगता है कि मतलब ये पंडित बने रहने के लिए, पूजा पाठ करवाने के लिए, करते रहने के लिए आपने अभी तक क्या क्या त्याग किया होगा? इच्छा तो बहुत सी चीजों की होती होगी।
सब कुछ त्याग। देखिए गृहस्थ में सब कुछ नहीं त्यागा जाता।
हाँ हाँ
मदिरा मांस तमासी भोजन, अगर इससे अगर कलयुग में बच गया आदमी तो गुरुदेव सब कुछ बच गया, ठीक है।
हाँ हाँ। हम्म। और लगभग हम्म
और गृहस्थ में संपूर्ण, भाई गृहस्थ ही सबसे बड़ा जीवन है, बाकी तो सभी हैं, बच्चे भी हैं, परिवार भी है, सब कुछ है, बाकी ये किसी चीज की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती।
हम्म हम्म। तो जैसे नई पीढ़ी देखा जाए, खासकर इस क्षेत्र की, जो पंडितों की खदान हुआ करती थी, हर घर से पंडित निकलते थे, आज देखा जाए तो पंडित अच्छे पंडित ढूंढते हुए भी नहीं मिलते।
क्योंकि पंडितों के घर से जो पहले लोग पढ़ाते थे, विद्या अध्ययन करवाते थे, अब आज का जनरेशन में ये हुआ कि इंग्लिश पढ़ेंगे, तो वो भी पढ़ाना शुरू कर दिए।
हम्म
भाई चाहे भीखे मांग के पढ़ाएं, अपने बच्चे को आगे बढ़ाने के लिए वो इंग्लिश मीडियम में डालना शुरू कर दिए।
हम्म हम्म हम्म
तो जब वो इंग्लिश पढ़ के निकला लड़का तो वो पंडिताई नहीं करेगा, वो आगे जा करके किसी कुर्सी में बैठेगा, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। तो पंडित भी तो जो कुर्सी में बैठने वाले लोग हैं उनके सिर में पंडित बैठते हैं।
तो ये रीजन नीचे से आया कि देखिए मैं पंडिताई नहीं करूंगा।
हाँ।
भाई आज का जनरेशन इतना डेवलप है कि बच्चे लोग उस एरिया में जाने के लिए नहीं सोचते।
हम्म हम्म। कमाई भी ज्यादा है, है ना?
जी,
इ- इस इसमें आपको कितने पैसे मिल जाते हैं जनरली महीने की बात की जाए तो?
ज़्यादा ज़्यादा पंद्रह से बीस हजार महीने जी,
पंद्रह बीस हजार मिल जाते हैं। अच्छा। और कितने दिन काम करते हैं आप महीने में, सीखते कितना है?
पंद्रह दिन लगभग काम करते हैं, पंद्रह दिन के दिन, पंद्रह दिन तो खाली आता है, पंद्रह दिन का कार्य रहता है।
अच्छा। मतलब, लेकिन चुनौती तो है ना, रात रात भर जागना पड़ेगा जब शादी वादी करवाने जा रहे हैं।
हम भैया उससे क्या हुआ भाई, चुनौती तो चुनौती ही तो दुनिया है, बिना चुनौती का कोई पैसा है?
हाँ हाँ हाँ।
चुनौती एक
बढ़िया है।
धन्यवाद।